दोस्तों, आज देश के पहले high speed rail corridor यानी कि जो bullet train project है उससे रिलेटेड एक काफ़ी बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। देखिए, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि Mumbai Ahmedabad bullet train corridor के कंस्ट्रक्शन का काम अपनी ओरिजिनल टाइमलाइन से काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका है और इस प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट में डिले का जो सबसे बड़ा रीजन है वो हमेशा से Land Acquisition ही रहा है। लेकिन आपको जानकर काफ़ी अच्छा लगेगा कि अब इस प्रोजेक्ट में Land Acquisition से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी हैं, क्योंकि अब हाल ही में NHSRCL के द्वारा ये अनाउंस किया गया है कि 508 किलोमीटर लंबे Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor से रिलेटेड अब 100% लैंड को एक्वायर कर लिया गया है, जिसका मतलब है कि अब टोटल 1389 हेक्टेयर लैंड में से Gujarat में 950 हेक्टेयर लैंड, Maharashtra में 430 हेक्टेयर लैंड और Dadra and Nagar Haveli में टोटल 7.9 हेक्टेयर लैंड का एक्विजिशन अब पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। और मैं आपको बता दूं कि इस अपडेट को खुद रेलवे मिनिस्टर ashwini vaishnaw जी के द्वारा भी अपनी सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर किया गया है। इसके अलावा आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि NHSRCL ने Gujarat और Maharashtra में पहले ही इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड सभी सिविल कॉन्ट्रैक्ट्स को अवार्ड कर दिया था, लेकिन अगर ग्राउंड वर्क की बात करें तो टोटल 508 किलोमीटर लंबे bullet train corridor में से अब तक 271 किलोमीटर के सेक्शन पर पियर कास्टिंग यानी कि पिलर्स को खड़ा करने का काम कंप्लीट हो चुका है। हालांकि अभी केवल 120 किलोमीटर के सेक्शन पर ही गर्डर्स को लॉन्च करने का काम कंप्लीट देखने को मिलता है। इसके अलावा इस कॉरिडोर पर जितने भी बुलेट ट्रेन के स्टेशंस हैं उनके कंस्ट्रक्शन का काम भी काफ़ी तेज़ी से किया जा रहा है। इसके साथ साथ अब इस प्रोजेक्ट के अंडर जो भारत की पहली 7 किलोमीटर लंबी अंडर सी रेल टनल है उसके निर्माण का काम भी शुरू कर दिया गया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन देश के पहले bullet train project को लेकर आपके क्या विचार हैं हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं।